Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twin flame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, एक df ने कमेंट्स में लिखा था, क्या इंसान सिर्फ भगवान से जुड़कर ही इस जर्नी में आगे बढ़ सकता है या inner work करना ज़रूरी है? आज मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ ताकि आपके प्रश्नों का उत्तर मिल सके। प्रियो, ये Twinflame Journey ईश्वर की जर्नी ही है। ये प्रेम की एक दिव्य यात्रा है। ये विश्वास की जर्नी है। और जब आप इस जर्नी में आगे बढ़ते हैं, विश्वास रखना शुरू करते हैं, तो आपको बहुत से अद्भुत और अलौकिक अनुभव होने लगते हैं और आप उन बातों को देखते हैं जो आपको रोमांचित कर देते हैं, क्योंकि ये दिव्य प्रेम की यात्रा है जिसमें आप ईश्वर तक पहुंचते हैं, मोक्ष को प्राप्त करते हैं और इसमें आपकी सहयोगी आत्मा यानी कि आपका ट्विन पूरी रीति से आपको सहायता कर रहा होता है इस जर्नी में आगे बढ़ाने के लिए, आपको जागृत करने के लिए। इस जर्नी का आधार ही है विश्वास। यदि विश्वास रखते हैं तो यह जर्नी है, वरना ये जर्नी आपके लिए एक इल्यूज़न बनकर रह जाती है। इसीलिए जब तक आपके मन में विश्वास है, आप इस जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं और उन दिव्य बातों को अनुभव कर रहे हैं जो ईश्वरीय है। ये Twinflame Journey दिव्य प्रेम की यात्रा इसलिए है क्योंकि प्रेम ही ईश्वर है और ईश्वर ही प्रेम है। और इस जर्नी से बहुत ही महान नाम जुड़े हुए हैं, शिव शक्ति और राधे कृष्ण, जिन्होंने अपने प्रेम को उस ऊंचाई पर पहुंचाया था जहां पर वो प्रेम पूजनीय बन गया और आज भी संसार में पूजा जाता है। वो एक उदाहरण है जिन्होंने बताया कि आप अपने प्रेम को इतना पवित्र बनाइए, इतना पावन बनाइए ताकि वो पूजनीय हो जाए। ट्विन जब मिलाए जाते हैं तो उनके बीच एक अनकंडीशनिंग लव होता है, ईश्वर स्वरूप प्रेम, जिसकी सुगंध ऐसी होती है जो कभी भुलाए नहीं भूलती, क्योंकि ये प्रेम अनंत प्रेम है जो कभी खत्म नहीं हो सकता, जिसका कभी अंत नहीं होता, जो चिरस्थायी है, क्योंकि ये ईश्वर का प्रेम है। क्योंकि जब दोनों एक दूसरे से मिलते हैं तो इसी प्रेम को अनुभव करते हैं और ईश्वर का प्रेम जब पहली बार उन्हें महसूस होता है तो उन्हें लगता है कि हमने पहले कभी भी इस प्रेम को नहीं जाना था।
आपका ट्विन प्रेम का एक ऐसा छोटा रूप है जो आपके जीवन में आता है। हालांकि उसके द्वारा ईश्वर का प्रेम ही आपके सामने आता है, लेकिन इस प्रेम की विशेषता यह है कि इस प्रेम की अनुभूति को आप कभी भी भूल नहीं सकते। भले ही जब आप सेपरेट हो जाते हैं तो भी आपको आपका ट्विन याद रहता है। आप कितना भी उसे भुलाने की कोशिश करें लेकिन आप नहीं भूल सकते। याद करिए कि जब आप अपने ट्विन से मिले थे तो उसके लिए जो आपकी अनुभूति थी, आपको ऐसा लगता था कि आप बार-बार उसे देखें, उससे मिले। एक दीवानगी, एक जुनून, एक पागलपन इस प्रेम के लिए। और ये प्रेम ऐसा ही है क्योंकि ये ईश्वर स्वरूप प्रेम है। एक बार यदि आपका ट्विन आपको दिख जाए तो आपको ऐसा लगता कि मैं पूरा हो गया। तो इस प्रकार की जो अनुभूति आपको होती थी वो ईश्वर के प्रेम की एक झलक थी जिसे आपका ट्विन लेकर आता है। लेकिन आप इस बात को सोचिए कि जब ये एक झलक है तो पूरा का पूरा प्रेम, वो विराट प्रेम, वो महान प्रेम कैसा होगा जिसे आप बाद में जानते हैं। इसलिए कहा जाता है कि आपका ट्विन आपको ईश्वर से जोड़ देता है, आपको आपके उद्देश्य से जोड़ देता है, आपको मोक्ष तक पहुंचा देता है। क्योंकि उससे बिछड़ने के बाद उसको ढूंढते हुए ही आपकी एक दिव्य प्रेम की यात्रा शुरू होती है, जिसमें dark night of the soul भी आता है। और उस अंधेरे कमरे में ही आप रहकर अकेले अपनी आत्मा को ढूंढते हैं और उस वक्त ईश्वर से मिलन होता है। उस वक्त ईश्वर आपसे बातें करते हैं, वो सारे संदेश आप तक पहुंचाते हैं कि तुम इस जर्नी में हो और इस जर्नी को पूरा करो। तब आपको इस जर्नी के बारे में पूरी जानकारी मिलती है और आप साधना करते हैं और वहाँ से निकलते हैं अंधेरे से प्रकाश की ओर। एक नई यात्रा, एक नए अध्याय का प्रारंभ, जब आप डिवाइन से सोल मर्जिंग करते हैं और उस वक्त आपके फाइव डी के डीएम से भी आपकी सोल मर्जिंग होती है।
उस वक्त आप कंप्लीट होते हैं, आप स्वयं को हील कर चुके होते हैं, बैलेंस कर चुके होते हैं। आपके भीतर कोई अधूरापन नहीं होता, आप स्वयं में पूरे होते हैं। आपकी आत्मा अब भाग भाग कर अपने डीएम को नहीं ढूंढती, क्योंकि उसे मालूम है कि जो फिजिकल फॉर्म में बाहर दिखाई देता है divine masculine, वो आपके भीतर ही है। और ये तब होता है जब आपके भीतर शिव जागृत हो जाता है। ये जर्नी प्रेम की दिव्य यात्रा इसलिए है क्योंकि यहाँ हम प्रेम सीखने के लिए आते हैं। हम प्रेम ही हैं, हम प्रेम का ही रूप है, हम उस प्रेम यानी कि ईश्वर की संतान हैं। लेकिन यहाँ आकर हम उस प्रेम से अलग हो जाते हैं। जैसे जैसे हम बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे संसारिकता की भीड़ में खो जाते हैं और वो शुद्ध और पवित्र प्रेम जिससे हमारी उत्पत्ति हुई थी वो हमसे अलग हो जाता है। और तब हमारा ट्विन आता है एक बार फिर से उसी प्रेम से हमें मिलाने, उस ईश्वर के प्रेम को लेकर। और तब हम उस यात्रा में निकल पड़ते हैं जहां पर फिर से हम उस ईश्वर से जुड़े जिसने हमें इस संसार में भेजा है। इसीलिए ये प्रेम की एक दिव्य यात्रा है और हर एक ट्विन को इस यात्रा को पूरा करना है। इस जर्नी में बहुत से ट्रिगर्स मिलते हैं। आपको आपके ट्विन के द्वारा ही हर्ट किया जाता है और वो इसलिए ताकि आपकी अवेकनिंग हो, क्योंकि ये जर्नी एक लर्निंग की जर्नी है जहाँ आप कुछ सीखने के लिए आए हैं। जिनसे आप सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं और उसी की वजह से आप हर्ट हो, तो क्या आप उसे माफ़ कर पाएंगे? कुछ माफ़ कर पाते हैं और कुछ नहीं। पर यहाँ पर एक टेस्ट है। डिवाइन आपको परख रहे होते हैं प्रेम के नाम पर कि जिनसे आपने इतना प्रेम किया, क्या आप उन्हें माफ़ कर सकते हैं? और यदि नहीं कर सकते तो क्या ये प्रेम नफरत में बदल जाएगा? अगर ये प्रेम नफरत में बदल गया तो ये जर्नी वहीं पर अधूरी छूट जाती है, क्योंकि प्रेम को प्रेम ही रहने दो, उसके रूप को कभी बदलने का प्रयास मत करना, क्योंकि जैसे ही उसका रूप बदलेगा सब कुछ अव्यवस्थित हो जाएगा।
इसीलिए जब आपसे कहा जाता है कि आपने चाहे जो भी महसूस किया हो, आपके ट्विन ने आपके साथ जैसा भी व्यवहार किया, जो भी कहा, उन बातों के लिए उन्हें माफ़ करो और मूव ऑन करो। खुद पर फोकस करो और अपनी जर्नी को पूरा करो। तभी आप खुद को शांत कर पाएंगे, खुद को हील कर पाएंगे, बैलेंस कर पाएंगे। क्योंकि ऐसा करके आप स्वयं को मुक्त करते हैं। क्योंकि यदि उन पुरानी कड़वी यादों को आपने अपने अंदर रखा है तो ये कभी भी आपको अपनी इस जर्नी में आगे बढ़ने नहीं देगा। क्योंकि क्षमा करना प्रेम का दूसरा नाम है और जिसने क्षमा करना सीख लिया उसने एक युद्ध जीत लिया। ये जर्नी शारीरिकता के स्तर से शुरू होकर आत्मिकता के स्तर तक पहुंचती है। ये थ्री डी से फाइव डी के ऊपर की जर्नी है, जब आपकी चेतना ऊपर बढ़ती है। और वो इसलिए होता है क्योंकि आपका ट्विन आपके जीवन में आता है और उसी की वजह से आपकी अवेकनिंग होती है और आप ईश्वर के उस दिव्य प्रेम तक पहुंच पाते हैं। जब आपको पता चलता है कि आखिर सत्य क्या है, मैं क्या हूं, मैं क्यों इस धरती पे आया हूं, क्या करने के लिए आया हूं, तब आप उस सत्य से अवगत होते हैं और वही एक मोक्ष है। शारीरिकता से आध्यात्मिकता की यात्रा, रूट चक्र से सहस्त्रार चक्र तक की यात्रा। याद करिए कि जब आप अपने ट्विन के लिए एक चुंबकीय आकर्षण को महसूस करते थे, बार-बार उसे देखने या उससे मिलने की जो इच्छा होती थी, वो खिंचाव, वो इसलिए क्योंकि आपको नहीं मालूम कि आप दोनों की सोल एक ही है और वो एक दूसरे को पहचानती है और बाहरी रूप से आप उस आकर्षण में बंधे हुए एक दूसरे के सामने आ जाते थे। लेकिन जब आप इसी मार्ग पर चलते हुए जब ध्यान साधना inner work करते हैं तो आप हील होने लगते हैं, बैलेंस होने लगते हैं। एक ऐसा समय आता है जब आप पूरी रीति से न्यूट्रल हो जाते हैं और उस वक्त आपके मन में वो प्रेम होता है जो उस ईश्वर का दिव्य प्रेम है, क्योंकि उस वक्त आप अपने ट्विन के लिए उस आकर्षण को इतना ज़्यादा महसूस नहीं कर रहे होते हैं। अगर वो आपके सामने आ भी जाए तो आप बैलेंस रहकर उनसे बात करते हैं। लेकिन पहले जो एक दीवानगी थी, एक पागलपन था, जिसके कारण आप उनके पीछे भागते थे, वो सारी बातें छूट जाती है, क्योंकि अब आपने स्वयं को इतना बैलेंस कर लिया है, इतना कंप्लीट कर लिया है कि आपको मालूम है कि जो बाहर आपका ट्विन दिखाई देता है वो तो आपके भीतर ही है। जब आप खुद को बैलेंस कर लेते हैं, अपने आप में कंप्लीट फील करते हैं, तो आप प्रेम के भाव में होते हैं। और ये प्रेम का भाव ऐसा है, जब आप उस समय को जीते हैं जब आप पहली बार अपने ट्विन से मिले थे, क्योंकि जब आप स्वयं ही प्रेम बन चुके हैं तो आपका ट्विन भी प्रेम के भाव में ही होगा। याद रखिए, ईश्वर ज्ञान भी है और प्रेम भी, लेकिन प्रेम सर्वोपरि है। ये सबसे महान ऊर्जा है। इसीलिए जब आप प्रेम के भाव में होते हैं तो उस ईश्वर को जीते हैं, उस ईश्वर को अपने आप में महसूस करते हैं और उस वक्त आपका ट्विन सबसे ज़्यादा आपके करीब होता है, आपके साथ होता है, आप में होता है। तो प्रियो, इस जर्नी में आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी है कि आप प्रेम के भाव में रहें, उस अनकंडीशनिंग लव में रहें, ताकि आप उस प्रेम को हर वक्त महसूस कर पाएँ, उस प्रेम में जी पाएँ, प्रेम बन जाए, ताकि अपने प्रेम को जो आपका ट्विन है अपनी ओर आकर्षित कर पाएँ, क्योंकि प्रेम को देखकर ही प्रेम आकर्षित होता है। रही बात inner work की, तो inner work आपको हमेशा करना है, क्योंकि इसके द्वारा ही आपकी शिव शक्ति बैलेंस होती है। आप अपनी आंतरिक सात चक्रों की व्यवस्था को जानते हैं, क्योंकि उसे हीलिंग और बैलेंसिंग की ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए ये ज़रूरी है। तो प्रियो, खुद पर काम करिए, अपने आप पर फोकस कीजिए, प्रेम में बने रहिए और प्रेम के स्वरूप में हो जाइए, ताकि इस जर्नी को पूरा कर सके। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।